हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं मूंग दाल की खस्ता कचौरियाँ। कैसे बनाते हैं, बहुत सारे टिप्स पे हैं इसमें और बहुत ही ज़बरदस्त कचौरी की रेसिपी बनी है, तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले ये maida है 300 ग्राम, यानी कि ऑल पर्पस फ्लावर, इसको रिफाइंड व्हीट फ्लावर भी बोलते हैं। और ये मूंग दाल है 125 ग्राम। हम मूंग दाल की कचौरियाँ बनाएंगे। हमने मूंग दाल को दो घंटा पानी में भिगो कर रखा है, तो हमने मूंग दाल ली है 125 ग्राम। और यहाँ पे हमारे मसाले हैं, जैसे कि हमने लिया है घी 50 ग्राम, मैं आपको दिखाऊंगा आगे। दही दो टेबल स्पून, चार टेबल स्पून टोटल तेल लगेगा, एक टीस्पून जीरा, थोड़ी सी हींग लगेगी, हरी मिर्च कटी हुई थोड़ी सी। और यहाँ पे अजवाइन है एक टीस्पून, Dhaniya powder एक टेबल स्पून है, लाल मिर्च पाउडर एक टेबल स्पून, काली मिर्च पाउडर एक टीस्पून, अदरक को हमने ग्राइंड करके लिया है थोड़ा सा एक टेबल स्पून, हल्दी powder half teaspoon, citric acid या लेमन जूस हाफ टी स्पून लगेगा, बेसन दो टेबल स्पून, शक्कर का पाउडर यानी कि शुगर पाउडर वन table spoon और बड़ी सौंफ का पाउडर एक टीस्पून। तो इसके कंप्लीट लिस्ट मैं आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी डालने वाला हूँ, वहाँ पे भी चेक कर सकते हैं आप। एक बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी बनी है। सबसे पहले हमने एक बोल में maida लेके उसमें से थोड़ा सा नमक ऐड किया है। अब हम इसमें जो हमारा घी है दोस्तों, ये बिना DALDA के यानी कि वेजिटेबल घी के हमने इसको खस्ता बनाया है। और ये जो घी है ये काउ मिल्क का घी है, यानी कि जो दूध से घी बनता है वो घी है ये। तो यहाँ पे हमने अभी इसमें दो टेबल स्पून Curd यानी कि दही ऐड किया है। दोस्तों ये बहुत ज़रूर ध्यान में रखिएगा खस्ता कैसे बनते हैं। एक तो हमारा जो उसका जो आटा होता है वो, और जो आप उसको तलेंगे एंड में, वो बहुत सारी टिप्स हैं इसमें, तो ज़रूर एंड तक देखिए। और खस्ता आप खस्ता कचौरियाँ घर पर ही आराम से बना सकते हैं, जो हलवाई जैसे होते हैं वैसे ही। इसको हम यहाँ पे देखिए, हम इसको यहाँ पे टेस्ट करेंगे कि ये हाथ में बंद बनना चाहिए इस तरीके से। ये मतलब ये आटा हमारा बिल्कुल ही परफेक्टली रेडी है। अब हम इसमें पानी ऐड करके इसको गूंदेंगे और हमारा कचौरी के आटे को तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो हम पानी थोड़ा थोड़ा ऐड करके इसको गूंदेंगे, लेकिन पानी ऐड करने से पहले आपको ज़रूरी है वहाँ पे टेस्ट करना कि वो हाथ में बंध रहा है या नहीं। इससे पता चलेगा कि आपकी कचौरी किस कैसे खस्ता बनेगी, तो इससे पता लगता है। और ये ज़रूरी होता है खस्ता कचौरी बनाने के लिए। तो ये हम पानी ऐड करके इसको गूंदेंगे तो हमको टोटल पानी 200 ml लगा है इसके लिए। एक बार पानी ऐड करके तैयार कर लेंगे और उसको हम आधा घंटा ढककर अलग रख लेंगे। तो उसके बाद हमारी जो अंदर की फिलिंग होगी मूंग दाल की, उसकी तैयारी कर लेंगे। तो ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा, हम जितने भी क्वांटिटी बताई है हमने इंग्रेडिएंट्स की, तो उसी के हिसाब से बनाएगा। और ये जो आटा आटे गूंदने के टाइम पे जो आप जिस तरीके से इसको बनाएंगे और उसको एंड में जब तलेंगे उसको, वही डिटरमाइन करेगा यानी कि उसके कितना खस्ता है। इसको हम आधा घंटा अलग रख लेंगे और अब हम उसके बीच में हमारी मूंग दाल की फिलिंग तैयार कर लेंगे। ये मूंग दाल है, हमने दो घंटा इसको पानी में भिगो कर रखा था। इसको अब हम एक मिक्सर जार में ऐड करके इसको थोड़ा पीस लेंगे, इसको ग्राइंड कर लेंगे।
बहुत ही थोड़ा सा हम पीस लेंगे इसको। यहाँ पे देखिए हमने इसको मिक्सर जार में यहाँ पे देखिए इस तरीके से इतना मोटा होना तक बहुत बारीक फाइन नहीं करा है हमने इसको, हाफ उसको हमने ग्राइंड कर लिया है, मतलब हाफ कंसिस्टेंसी के हिसाब से हमने ग्राइंड कर लिया। और उसमें हमने एक पतीला गर्म किया है और इसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून तेल। तो ये दोस्तों ये कढ़ाई है हमने ली है जिसमें हमारी मूंग दाल की फिलिंग हम बनाएंगे जो कि हमारी कचौरी में जाएगी। तो यहाँ पे देखिए अभी जो हमने मसाले टोटल मैंने आपको दिखाए थे उसकी कंप्लीट की इंग्रेडिएंट्स लिस्ट आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। अभी हमने यहाँ पे जीरा ऐड किया है, तो जीरा हमने एक टीस्पून लिया है। तो हमने इस कढ़ाई में जीरा ऐड करने के बाद यहाँ पे हम बाकी की चीज़ें ऐड करते जाएंगे। और ये है थोड़ा सा हमने हींग लिया है, यानी कि जो असाफोटिडा होता है वो हमने लिया। उसके बाद में थोड़े से हमने कड़ी पत्ते इसमें ऐड कर दिए हैं, हरी मिर्ची भी ऐड कर दी, बारीक कट करके हमने थोड़ी थोड़ी सी ली है। और ये है हमने डाला है अजवाइन। अभी हमने अजवाइन एक टीस्पून इसमें ऐड कर दिया। तो ये हम उसको सिमरिंग यानी कि जो तड़का होता है बेसिकली ये तैयार कर लेंगे। उसके बाद उसमें हमारी मूंग दाल की फिलिंग बनेगी। और यहाँ पे देखिए ये हमारा दरदरा पिसा हुआ धनिया का पाउडर है जो हमने अभी ऐड किया है, यानी कि कोरिएंडर सीड्स का पाउडर है ये। उसको ऐड करने के बाद दोस्तों ये जो हमारी फिलिंग बहुत ही टेस्टी और चटपटी बनेगी। ये लाल मिर्च पाउडर है, लाल मिर्च पाउडर हमको लगा है एक टेबल स्पून। लेकिन लाल मिर्च पाउडर ऐड करने से पहले हमको गैस को बहुत ही लो करना है क्योंकि ये जल सकता है इसलिए। और यहाँ पे हमने ऐड किया है काली मिर्च का पाउडर जो हमने लिया है एक टीस्पून। तो हमने ऑलमोस्ट अब बंद भी कर सकते हैं लाल मिर्च पाउडर ऐड करने के पहले। उसको सब ऐड करने के बाद ये है हमारे जिंजर का जो हमने ग्राइंड करके लिया था। और अब हम इसमें डालेंगे बाकी की चीज़ें। दोस्तों यहाँ पे हमको दो टेबल स्पून बेसन भी लगा है इस कंप्लीट रेसिपी में। तो ये आज हम बना रहे हैं कचौरी, मूंग दाल की कचौरी, बहुत ही खस्ता कचौरी जो हलवाई स्टाइल होती है। अभी हमने हल्दी ऐड कर दी। हल्दी हमको लगी है थोड़ी सी, यानी कि हाफ टी स्पून हल्दी लगी है। और यहाँ पे हमको सिट्रिक एसिड लगा है। अगर आप सिट्रिक एसिड की जगह पे लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं हाफ टी स्पून। अगर आपके पास वो भी अवेलेबल नहीं है तो आप उसमें आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। दोस्तों अब हम वापस से स्टोव को ऑन कर लेंगे और हमारे बाकी की चीज़ें ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे जो मसाले ये भून चुके हैं, हमने शुरू में तेल में इसको थोड़ा फ्राई करके बाकी चीज़ें ऐड की थी। तो ये हमारा मूंग दाल की फीलिंग बन रही है दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त खस्ता कचौरी बनी है। और ये है सिट्रिक एसिड, जैसे मैंने आपको बताया ये हमने हाफ टी स्पून यूज़ किया है। इसकी जगह पे जैसे मैंने आपको बताया आप लेमन जूस यानी कि नींबू का रस, एक हाफ नींबू का रस यूज़ कर सकते हैं इसमें, या तो आप आमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। हमने सिट्रिक एसिड यूज़ किया है हाफ टी स्पून। ये मसाला बहुत ही, ये जो फीलिंग है बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी और चटपटी बनी है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारी मूंग दाल जो हमने उसको मीडियम कंसिस्टेंसी के हिसाब से हमने ग्राइंड कर लिया था, उसको अब हमने कढ़ाई में ऐड कर दिया है।
कढ़ाई में एक बार ऐड होने के बाद उसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि जो पूरे मसाले हैं और जो मूंग की दाल है वो अच्छी तरीके से आपस में मिक्स हो जाए। एक बार कम्प्लीटली और थरोली इसको मिक्स करना है हमको। एक बार ये कम्प्लीटली मिक्स होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे देखिए अब हम इसमें डालेंगे बेसन दो टेबल स्पून। बेसन क्यों डालते हैं मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हमको तेल लगा है, थोड़ा सा तेल लगा, उसके बाद बेसन हम इसलिए डालते हैं क्योंकि जो हमारी मूंग दाल होती है, मूंग दाल में थोड़ा भी जो मॉइस्चर होगा यानी कि जो थोड़ा गीलापन होगा वो बेसन ऐड करने से बेसन उसको एब्जॉर्ब कर लेगा और ये कम्प्लीटली हमारी फीलिंग बैलेंस हो जाएगी। इसलिए हम यहाँ पे इसमें बेसन यूज़ करते हैं, जो कि हमने लिया है दो टेबल स्पून। अभी हमने इसमें नमक ऐड किया है, इसको हम मिक्स करेंगे और यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया इसको आप हम मिक्स करेंगे। दोस्तों यहाँ पे हमने तेल जो ऐड किया है वो आप शुरू में भी ऐड कर सकते हैं चार टेबल स्पून, नहीं तो क्योंकि हमने शुरू में दो टेबल स्पून ऐड किया था, उसके बाद अभी हमने दो टेबल स्पून ऐड किया। आप शुरू में ही उसको ऐड करके ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए किस तरीके से हमारे मूंग दाल की फीलिंग तैयार हो चुकी है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद जैसे मैंने आपको बताया अभी हम ग्राम फ्लावर यानी कि यानी कि जो ग्राम फ्लावर होता है बेसन हमने अभी इसमें ऐड कर दिया है। ये फ्रेशली बेसन है, फ्रेश। तो यहाँ पे हमने बेसन को यूज़ किया है दो टेबल स्पून। ये हमने इसलिए ऐड किया है क्योंकि इसमें जो नमी होगी, जो मूंग दाल की जो गीलापन होगा वो उसको अब्जॉर्ब कर लेगा और इसका आपस में अपने आप इसका टेस्ट भी रहता है बेसन का, यानी कि चने का आटा है ये। इसको हमें ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरीके से हमको इसको मिक्स करना है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा, इसमें कोई भी हमने कलर ऐड नहीं किया है, ये बेसिकली जो मसालों से इसका कलर इस तरीके से आया है, इसमें कोई भी आर्टिफिशियल कलर नहीं है। तो ये हमारा मूंग दाल की फिलिंग हो चुकी है तैयार। इसमें से हमको, इसमें हम एक्स्ट्रा हम इसमें एक टेबल स्पून शक्कर का पाउडर भी ऐड करेंगे क्योंकि ये इसको बैलेंस करने के लिए कंप्लीट टेस्ट को जब आप खाएंगे ये कचौरी तो आपको ज़बरदस्त लगेगी। और इसमें हमने बड़ी यहाँ पे देखिए हमने इसको नीचे उतारने के बाद एक टेबल स्पून शक्कर का आटा यानी कि शुगर पाउडर इसमें ऐड किया है और उसको अच्छी तरीके से और बहुत ही कंप्लीट तरीके से इसको मिक्स किया। और ये हमारा आटा है, हमने आधा घंटा इसको अलग रख लिया था और ये हमने निकाल लिया है। उसको लेने के बाद और थोड़ा सा और हम गूंद सकते हैं इसको और थोड़ा सॉफ्ट बनाने के लिए, क्योंकि हमको बनानी है खस्ता कचौरी, तो हम यहाँ पे हमारा एफर्ट यही रहेगा। और यहाँ पे एंड में हमारे मसाले में हम ऐड करेंगे ये है सौंफ का पाउडर, यानी जो फेनल सीड्स का पाउडर होता है एक टीस्पून, इससे भी अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें। तो आप इसको शुरू में भी डाल सकते हैं, ये हमने एंड में ही इसको डाला है। एक बार ये ऐड होने के बाद भी हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स किया है। हमारा मिक्सचर कम्प्लीटली रेडी होने के बाद ये हमारा अभी हंड्रेड परसेंट मिक्सचर रेडी हो चुका है, जो हमारी कचौरी के अंदर फिलिंग एज अ फिलिंग जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने आटे की लोइयाँ बना ली हैं, यानी कि जो पेड़ा होता है आटे का हमने बना रखे हैं, इसकी हम बनाएंगे कचौरियाँ। तो आप उसको इस, इसके हिसाब से आपको पेड़ा यानी कि लोई इसकी बनानी है जितना आपको कचौरी का साइज़ होगा। तो यहाँ पे ज़्यादा बड़ा या ज़्यादा छोटे नहीं, मीडियम साइज़ के हम बनाएंगे कचौरियाँ और उसके अंदर हमारी जो फिलिंग है मूंग दाल की वो फिल करेंगे।
दोस्तों ये ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बिना DALDA यानी कि जो VANASPATI घी होता है उसके बगैर ही हमने खस्ता कचौरियाँ बनाई है। सिर्फ हमने नॉर्मल घी लिया है जो काऊ घी होता है। तो यहाँ हम इसको बेलना शुरू कर देंगे। हमको मीडियम साइज़ बेलना है इसको और किनारों पे इसको अच्छी तरीके से हम बेलेंगे। पतला करना है हमको, किनारे इसके पतले करने हैं और क्योंकि हम इसमें बीच में फिलिंग करने डालने वाले हैं इसलिए हमको बीच में थोड़ा सा मोटा गाढ़ा रखकर उसके किनारों को पतला करना है, यानी कि पतला बेलना है उसको। तो इस तरीके से हम इसको ध्यान में रखकर उसको बेलते जाएंगे। और यहाँ पे देखिए हम ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे उसको और ये हमारे मूंग दाल की फिलिंग इसमें ऐड करके इसको हम क्लोज़ करेंगे। और हमको ये ध्यान में रखना है कि हम अच्छी तरीके से इसको क्लोज़ करें, यानी कि पैक करें, पूरे सभी साइड से इसको हम क्लोज़ करेंगे ताकि ये निकले नहीं। उसके बाद हम फिर से इसको बेलेंगे और उसको तलना शुरू कर देंगे। दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको कितने टाइम तक और कितनी आंच पे इसको तलना है, तो प्लीज़ एंड तक देखिएगा इस रेसिपी को। और ज़रूर ये एक मस्ट ट्राई स्नैक की रेसिपी है, आप इसको नाश्ते में भी बना सकते हैं, एज अ स्नैक भी बना सकते हैं। कचौरी सबको पसंद होती है। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको पैक कर दिया। अब हम इसको फिर से बेलना शुरू कर देंगे। तो ये आटे में ही बेल के तैयार हो जाएगी और एक बार तैयार होने के बाद हम इसको फ्राई करना शुरू कर देंगे। यहाँ पे देखिए हमने थोड़ा सा इसको, चाहे तो आप थोड़ा सा, अगर आप ज़रूरत है आपको तो थोड़ा सा आप पानी लगा सकते हैं इसको साइड से, क्योंकि ये चिपक चिपकने में आसानी हो। तो इसी तरीके से इसी तरीके से हम इसको फिल करेंगे, इसकी फिलिंग। और हमको तेल को दूसरी तरफ आपको तेल गरम करना है कढ़ाई में और उसको कम्प्लीटली हीट होने के बाद तेल, तभी हम हमारी कचौरियाँ उसमें ऐड करेंगे। आपको पूरी आंच पे पहले कढ़ाई में तेल ऐड करके उसको हीट कर लेना है। उसके बाद हमारी जो कचौरियाँ हैं वो ऐड करेंगे और उसको तलेंगे। और तलने के टाइम पे आपको कितनी आंच रखनी है मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यह इस तरीके से हम हमारी बाकी की कचौरियाँ भी तैयार कर लेंगे। यहाँ पे देखिए हम पानी लगाकर इसको आसानी से इसको चिपका कर इसको फोल्ड करके पैक कर सकते हैं। तो ये हमारी कंप्लीट, यहाँ पे देखिए आप चाहे तो आप यहाँ पे थोड़ा सा आटा लगाकर maida उसको आप बेल सकते हैं। यहाँ पे देखिए आप उसको बेलना शुरू कर देंगे और आप देख पा रहे होंगे इसके अंदर कैसे दिख रही है जो हमारी फीलिंग है मूंग दाल की। और जब आप इसको कचौरी बनाकर खाएंगे तो आपको बहुत टेस्टी लगेगी। जो ऊपर से जो Crispy Kachori होगी हमारी और अंदर से टेस्टी फीलिंग होगी, बहुत ही मज़ेदार बनने वाली है ये कचौरी। तो इसको ज़रूर और ज़रूर ट्राई करें। ये एक सिंपल सी और इजी मेथड है, बिना इसको छोटा ही बेलिएगा, ज़्यादा बड़ा मत करिए। और साइड में इसको आपको पतला करना है, जो उसके कंप्लीट साइड के एजिस को आपको पतला करना है और बीच में थोड़ा सा गाढ़ा रखना है। इतना ही करना है आपको। और कंप्लीट तेल गर्म होने के बाद ही कढ़ाई में हम इसको ऐड करेंगे। दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया ये DALDA बिल्कुल ही यूज़ नहीं किया, क्योंकि यूजुअली जो समोसा और कचौरी होते हैं उसमें DALDA डालने से खस्ता यानी कि क्रिस्पी बनते हैं, लेकिन इसको हमने बिना DALDA डाले, बिना नॉर हमने तो ये नॉर्मल काउ घी से ही बना है। और यहाँ पे एक बार हम यहाँ पे इसको ऐड करेंगे हमारी कचौरी को। और आपको जैसे आप कचौरी ऐड करते हैं, स्टोव को आपको मीडियम फ्लेम पे करना है। ये ज़रूर ज़रूर ध्यान में रखिए कि हमको बनानी है खस्ता कचौरी, इसको ज़्यादा हमको जलाना नहीं है और ना ही हमको इसको पूरी आँच पे करना है, क्योंकि ये फटना नहीं चाहिए। इसलिए हमको मीडियम फ्लेम पे ही हम इसको पलटाते रहेंगे। टोटल इसको सात मिनट लगेंगे पकने के लिए, तैयार होने के लिए, क्योंकि इसका एक बार अच्छा कलर आने के बाद हम इसको निकाल लेंगे। अगर आप ज़्यादा तलेंगे इसको तो ये बहुत ही जल सकती है और अगर इसको आप कम रखेंगे तो ये सॉफ्ट बनेंगी। इसलिए आपको मीडियम कंसिस्टेंसी के हिसाब से आपको फ्राई करना है। जैसे मैंने आपको बताया, जैसे आप पूरियाँ कढ़ाई में ऐड करेंगे आपको फ्लेम को मीडियम करना है। मतलब जैसे मैंने आपको बताया, ये हमको पूरी फ्लेम पे इसको नहीं बनाना है, इसको हमको मीडियम फ्लेम पे तलना है। ये हम कचौरी बना रहे हैं जो हमारी मूंग दाल की कचौरी है, और इसको आपको टोटल सात मिनट लगेगा फ्राई होने के लिए। आपको तब तक इसको फ्लिप करते रहना है, मतलब घुमाते रहना है। तो ये जो हमने आटे में जिस तरीके से हमने आटा तैयार किया है इसका, और जो हम अभी हम उसको फ्राई करेंगे, इससे ये जो हमारी कचौरियाँ हैं ये खस्ता बनेंगी। तो इसको ज़रूर ध्यान में रखिए। अगर आपको कोई डाउट है तो हमें नीचे कमेंट सेक्शन के तो ज़रूर पूछिएगा। मुझे हंड्रेड परसेंट यकीन है कि आपको ज़रूर पसंद आएगी ये रेसिपी। तो अगर आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें, नीचे ऑप्शन है उसका, और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें इसको। जो जो नए दोस्त हमारा ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर टैप ज़रूर करें। तो ये है खस्ता कचौरी जो हमने बनाई है मूंग मूंग दाल की। सिंपल सी है, बहुत ही ज़बरदस्त स्नैक है ये। नॉर्मल घी से ही हमने इसको बनाया है खस्ता। तो देखते रहिए हमारा चैनल, बाकी रेसिपीज़ भी चेकआउट करिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। देखते रहिए, खुदा हाफिज़।